बेबाक मैं अभिसार शर्मा बेबाक में दोस्तों आज हम एक बहुती एहम मुद्दे के साथ सामने उफर कराएं बहुत बड़ी पड़ताल और पड़ताल ये कि किस तरह से मुख्यमंत्री योगी आदितनात और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के बीच जो टकराव चल रहा है जो कोल्ड वार चल रहा है उसका सीधासर भारती जनता पार्टी और 2022 के उत्तर प्रदेश चुनावों पर हो सकता है और इसको लेकर भारती जनता पार्टी और मुख्यमंत्री योगी आधितनात क्या तिकडम लगा रहे हैं उसको लेकर मैं बहुत एहम जानकारी आपके सामने लेकर आयों मगर सबसे पहले कानपूर की ये तस्वीर क्योंकि ये जो वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों यही बताता है कि आज की तारीक में लॉइन ओर्डर को लेकर आखिर उत्तर प्रदेश की जनता क्यूं भाजपा की हाथ तरस्त है इस वीडियो को देखिए दोस्तों क्या आप जानते हैं कि कानपूर में पुल उन्हें एक जीप में बिठा कर ये लोग रवाना हो गए तो पुलीस ने गोली बारी कर दी होती दोस्तों आज यही है उत्तर प्रदेश के अंदर योगी आदितनात के रामराज की हकीकत जाँ भारती जनता पार्टी के निता इस तरह से लॉइन ओर्डर की धज्याडा रह और मैं आपको बताऊंगा कि 2022 के चुनामों को जीतने के लिए किस तरह से एक खास किसम के किरदार का इस्तमाल भाजपा करने वाली है और अलिगड में उसका इस्तमाल शुरू हो चुका है यह मैं आपको आगे जाके बताऊंगा मगर सबसे पहले मैं आपको ये बतलाने आय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और योगी आदितनात के बीच कोई बैठक नहीं होती है यहां तक कि आज से दो रविवार पहले एक बैठक होती है जो इसका आपके स्क्रीन्स पर है इसमें प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी शिरकत करते हैं अमिच्शा शिरकत करते हैं जेपी नड़ा शिर्कत करते हैं यहां तक कि RSS के एक अधिकारी भी शिर्कत करते हैं और इसका मकसद होता है उत्तर प्रदेश चुनावों की तैयारी मगर इस बैठक में ना योगी आधितनात होते हैं ना उत्तर प्रदेश के अंदर भाजपा के अधियक जो हैं वो भी क्यों रख रहा हूं क्योंकि अब मैं आपके सामने एक एहम जानकारी देने वाला हूं क्योंकि भाजपा का आंत्रिक सर्वे आपके स्क्रीन्स पर अगर योगी 2022 में पार्टी का चेहरा बने रहे तो बीजेपी को 100 सीटे भी नहीं मिलेंगी मेरे सोसस ये बता रहे हैं और कीजिए दोस्तों आज से तीन दिन पहले ये शक्स बी एल संतोष लखनव पहुँच जाता है और लखनव पहुच के ये क्या करता है इसकी मुलाकात होती है आपके स्क्रीन्स में बी एल संतोष तीन दिन तक लखनव में 12 काबिनिट मंत्रियों से मुलाकात करते हैं और संतोष दो डेपुटी सीम से बात करते हैं जिनमें एक केशव प्रसाद मौरे भी हैं केशव प्रसाद मौरे जो की OBC समुदाय से आते हैं और पिछले कुछ अरसे से योगी आदितनात ने इनकी तोहीन करने की मानू एक भी मौका नहीं छोड़ा दोस्तों उनके डिपार्टम इस बैठक में वो भी बुलाए गए थे और कल अविस्तारीक पर गौर कीजे कल यानि कि बुधवार को तीन बजे बील संतोष वापिस दिल्ली आ गए अब दिल्ली में इनकी मुलाकात इन तीन शेहरों के साथ हो रही है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ग्रह मंतरी आमिच शाह और भाजपा ध्यक्ष जेपी नडड़ा बियल संतोष अपनी गुप्त रिपोर्ट सौप चुके हैं इस वक्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जेप नड़ा और आमिच शाह को क्या इस रिपोर्ट में इस बात की सिफारिश की गई है कि अगर योगी आदितनात को नहीं हटाया गया तो भाजपा को 2022 में 100 सीटे भी नहीं मिलेंगी अगर आप मुझसे पूछें तो क्या भाजपा योगी आदितनात को हटा देने से उन्हें स आदितनात की छवी एक मिलिटन्ट हिंदुत्व नेता की है अब भाजपा का क्या धर्म संकट है मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपने योगी आदितनात को हटा दिया तो जो उग्र हिंदुत्व का वोट बैंक है वो भाजपा से छिटक जाएगा यहीं नहीं डर इस बा और ही चुनाती है क्या वो योगी आदितनात को नाराज कर सकता है यहीं वचा है कि लगातार टकराव जो है योगी आदितनात और प्रधान मंत्री नारेंद्र मोदी के बीच बना हुआ है दोस्तों मगर योगी आदितनात को बार बार भाजपा का जो आला कमान है वो यह ब आदितनात का चेहरा दिखा कर भाजपाने चुनाव नहीं रड़ा था योगी आदितनात को जीत के बाद बनाया गया था जी हाँ जीत के बाद बनाया गया था यानि योगी आदितनात कहीं न कहीं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की पसंद हैं अब वही योगी आदितनात वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भौहें दिखा रहे हैं उन्हें तेवर दिखा रहे हैं ये अपने आप में बहुत दिल्चस्प हो गया है और आपको ये भी समझना होगा कि योगी आदितनात का शासन किन तीन चेहरों के जरिये चलता है उनके तीन बियोरोक्राक्स ह उत्तर प्रदेश के अंदर कई मामलों में अती कर दिये कई मामलों में इन्होंने तमाम लक्षमन रेखाओं को पार कर दिया है कौन से तीन चेहरे हैं आपके स्क्रीन्स पर अवनीश अवस्थी, SP गोयल जो की अपर मुख्य सचिव है, 87 बाच के IS आफिसर हैं और नवनीत स सहगल, ये तीन ब्योरोक्राट्स और इन तीन ब्योरोक्राट्स की चलते क्या-क्या हो रहा है मैं आपको बताता हूँ, आपके स्क्रीन्स पर दोस्तों ये हैं सूर्य प्रताप सिंग, एक रिटाइड आइस आफिसर हैं, एक वीडियो सामने उभर कर आता है, उस वीडियो क खबर तैनिक भासकर ने भी की थी, सूर्य प्रताप सिंग ने इस बात को लेकर ट्विटर पर चर्चा की, उन पर F.I.R. दर्ज हो गया दोस्तों, और ये सूर्य प्रताप सिंग पर छटा F.I.R. है, चाहे सूर्य प्रताप सिंग हो, या जो पत्रकार योगी आदितनात की स सरकार से सवाल करते हैं, उन पर F.I.R. करना, उनको टार्गेट करना, कही न कहीं ये तीन ब्यूरोक्राट्स की सोच की उपज है, कौन से तीन ब्यूरोक्राट्स, नवनीद सहिगल, S.P. गोयल और अवनीश अवस्ती, मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि अगर 2022 में भाज भाजपा की सरकार सत्ता में आई, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इन तीन ब्यूरोक्राट्स पर भी कारवाई होगी, इनकी क्या हरकत है ये मैं आपको आगे भी बताऊंगा, दोस्तों एक खबर जिसकी चर्शा कोई नहीं करता है, वो है 2019 के खबर, क्या आप जानते हैं कि 2019 में भाजपा के देड़ सो से दो सो विधायकों ने विधान सभा के अंदर धरना दिया था योगी आदितनात के खिलाफ, ये 2019 की खबर है दोस्तों, अब कल्प ना कीजिए, यही हाल किसी कॉंग्रिस शासित राज में होता, जहां पर बगावत की गई होती तो मीडिया इसे किस तरह से उचलता, मैं ये खबर आपको क्यों बतला रहा हूँ, मैं ये खबर आपको इसलिए बतला रहा हूँ, क्योंकि योगी आदितनात के खिलाफ, उनके अपने विधायकों में जबर दस्त नाराज़गी हैं, मान के चलिए, कि भारती जनता पार्टी के जो 325 विधा तो एक तरफ आप देख रहे हैं योगी आदितनात के अपने विधायक उनसे नाराज हैं और अगर आपके देड़ सु से दो सु विधायक आपसे नाराज हैं तो ऐसे में एक व्यक्ति को आप मुख्यमंत्री पद पर कैसे बनाए रख सकते हैं मगर बड़ा प्रशन ये कि योगी आदितनात का पतन कब से शुरू हुआ इसके लिए आपको कुछ तारीखों और कुछ घटनाओं पर गोर करना पड़ेगा तारीख है जुलाई 2020 ये वो वक्त है दोस्तों जब उत्तर प्रदेश का गैंग्स्टर हमारे उत्तर प्रदेश पुलीस के कम से कम साथ से आठ जवानों को मौत के घाट उतार देता है और फिर वो भाग जाता है मगर जब वो भाग जाता है और जब उसे पकड़ लिया जाता है तो उसे कड़गरे में लाने के बावजूद रास्ते में रहस्मय तरीके से उसका इंकाउंटर हो जाता है मगर इसमें दिक्कत यह है कि आपने उसका एंकाउंटर तो कर दिया विकास दुबे अपने मूँ से जिन सफेद पोशों, जिन नौकर शाहों, जिन पुलीस वालों का परदा फाश कर सकता था वो हमेशा के लिए दफन कर दिया गया मगर विकास दुबे के एंकाउंटर से जुड़े कुछ और मामले थे विकास दुबे के एंकाउंटर के साथ साथ कम से कम 12 से 13 और लोगों के एंकाउंटर किये गए और ये 12 से 13 लोग कौन थे? ये तमाम लोग ब्रामन थे दोस्तों यही नहीं विकास दुबे की एक रिष्टदार खुशी दुबे अब भी बताया जाता है जेल में हैं और इसके चलते लगातार ब्रामनों में घुसा जो है वो बढ़ता गया कि देखिए किस तरह से ब्राह्मनों को टार्गेट किया जा रहा है और ब्राह्मनों को टार्गेट करने की सिर्फ ये एक मात्र मिसाल नहीं थी विकास दुबे एंकाउंटर के बाद जिस तरह से 10 या 12 लोगं को एंकाउंटर कर दिया गया जिन में से कई लोग बेकसूर थे सिर्फ ये मामला नहीं था क्योंकि देखिए विकास दुबे तो एक अपराधी था उसको लेकर मेरे मन में कोई साहनुम होती नहीं है मगर अब मैं आपको कुछ और घटनाएं बताना चाहता हूँ जो खोश उड़ा देने वाले हैं ये घटना है महुबा की महुबा के अंदर एक व्यापारी जिसका नाम इंदरकान त्रिपाठी था उसे सर्याम गोली मार दी जाती है खबर क्या है मैं आपको पढ़के सुनाना चाहता हूँ क्योंकि इसी खबर को लेके दोस्तों ब्राहमनों में खासा आक्रोश था पत्थर की ख़दानों के लिए देश भर में मशूर महुबा जिले के कबरई जिले में आठ सितंबर को एक खनन व्यवसाई इंदरकान त्रिपाठी का विडियो वाइरल हुआ है जिसमें उन्होंने महुबा के ततकालीन पुलीस अधीक्षत मनीलाल पाटिदार पर 6 लाक रिश्वत मांगने का आरोप लगाते हुए अपनी जान को खत्रा बताया था विडियो वाइरल होने के कुछी घंटे बाद इंदरकान त्रिपाठी को गोली मारी जाने की सूचना भी आ जाती है बताया जाता है कि वीडियो जारी करने से पहले ही इंद्रकान त्रिपाठी ने कथित तोर पर रिश्वत मांगने की शिकायत मुख्यमंत्री से भी की थी इंद्रकान त्रिपाठी नाम का एक शक्स शिकायत करता है वो मुख्यमंत्री को भी शिकायत करता है मगर उसकी बात को नहीं सुना जाता उसे गोली मार दी जाती है दोस्तों और उसकी हत्या हो जाती है और यहां से शुरू होता है ब्राहमनों की नाराजगी और फिर दोस्तों आपके सामने उभर कराता है अगस सितंबर में हाथरस कांड एक दलित लड़की का गैंग रेप होता है और फिर उसकी हत्या कर दी जाती है रातो रात आपको याद है उसका शव जला दिया गया था सिद्धीक कपन जैसा पत्रकार उसकी पड़ताल करने जाता है आज भी सिद्धीक कपन जेल में बंद है और उस पर आतंकवादियों वाली धाराएं लगा दी गई है रातो रात उसका शव जला दिया गया था जब ये मामला इलाबाद हाई कोर्ट में जाता है तो इनके लॉइन ओर एडी जी प्रशान्थ कुमार कहते हैं कि बलातकार हुआ ही नहीं उन्होंने बाकाइदा प्रेस कौनफरिंस किया तब इलाबाद हाई कोर्ट इनको फटकार लगाती है कहती है प्रशान्थ कुमार से पूछती है कि अगर आपकी बेटी के साथ ऐसा हुआ होता तो क्या आप रातो रात इस तरह से शव जला देते प्रशान्थ कुमार ने इसके लाबा बलादकार पर जो बयान दिया था वो सुप्रीम कोट के आदेश के भी खिलाफ था इनका ये कहना था कि इस पूरे मामले में कहीं पर भी वीरे या सीमन नहीं मिला है जो अपने आप में बहुती बरामक और बहुत गलत है उसके बाद CBI की रिपोर्ट आती है दोस्तों और CBI की रिपोर्ट में ये बाद साबित हो जाती है कि उस लड़की का गैंग रेप हुआ और उसके बाद उसकी हत्या कर दी गई हात्रस में निशाने पर थी दलित लड़की तो पहले ब्रामन और उसके बाद दलित दोस्तों आपको एक बात समझनी होगी राजनात सिंग भी एक ठाकूर नेता थे योगी आदितनात भी ठाकूर है मगर राजनात और योगी आदितनात के बीच फर्क क्या मैं आपको बताता हूँ राजनात सिंग बेशक ठाकूर नेता थे मगर वो ब्राह्मनों को साथ लेके चलते थे, मुसलमानों को भी साथ लेके चलते थे, दलितों को भी साथ लेके चलते थे, क्योंकि राजनात सिंग अटल बिहारी वाजपी की सोच से प्रेरत थे, मगर योगी आधितनात के साथ दिक्कत क्या है कि ये आज की तारीक में और सिर्फ ठाकरों के नेता बनकर रहे गए हैं और ठाकरों के नेता बने और अगर आप सकरात्मक काम करें तो अच्छा है मगर आप कहीं न कहीं एक समुदाय या जाती विशेश की जो दबंगई है उसको लेकर आपने अपनी आखों पर पट्टी डाली है ये चीज उनके खिलाव जा रही है इस बात को लेकर जो अन्य जातिया है चाहे वो OBC हों, ब्रामन हों, दलित हों उनमें जबरदस नाराजगी है दोस्तों और अब मैं आपको बतलाने वाला हूँ कि किस तरह से OBC समुदाय में भी बेताहाशा नाराजगी है ये घटना है बलिया की और वहाँ पर SDM की मौजूदगी में गडरिया समाज के एक व्यक्ती को भरी पंचायत में गोली मार दी जाती है भरी पंचायत में दोस्तों और वो शक्स गडरिया समुदाय का था OBC समुदाय का था अब इस घटना के बाद उस इलाके में जो OBC से हैं उनमें भी नाराजगी है तो ब्रहमन नाराज दलित नाराज मुसल्मान पहले से ही नाराज था मुसल्मान तो आपके लिमाईने भी नहीं रखते हैं इसके अलावा जैसे कि यहां आपको बता रहा हूँ OBC भी नाराज मैंने आपको कारकरम की शुरुआत में बताया था ये शक्स केशव प्रसाद मौरिया जो की डेपिटी सीयम है दोस्तों इनका लगातार अपमान किया जा रहा था उन्हें लगातार टार्गिट किया जा रहा था और केशव प्रसाद मौरिया भी इस बामले को लेकर नाराज थे उनकी जो अस्मिता को लगातार ठेस पहुँचाई जा रही थी दोस्तों उसे लेकर खास तोर पर OBC समुदाय में जबरदस्त रोश है योगी आदितनाद को लेकर उनके अपने विधायकों मंत्रियों में नाराजगी की एक और वज़ा है दोस्तों उन्होंने अपने कई मंत्रियों को टार्गिट किया केशव प्रसाद मौरे की तुम्हें बात मैंने आपको बता दी इसके इलावा इनके एक और मंत्री थे जो कि इनके बहुत खास थे सिधार्थनाद सिंग उनसे स्वास्त मंत्रा ले छीनकर उन्हें MSME दे दी गी हाला कि इसका मैं स्वागत करता हूँ क्योंकि पूरे गोरकपुर कांड को लेकर जिसमें इनसिफिलाइटिस की वज़े से कई बच्चों की मौत हुई थी सिधार्थनाद सिंग का जो रविया था बहुत ही शर्वनाद था तो योगी आदतनाद इसी तरह से अपने मंत्रियों को लगातार टार्गिट करते रहते हैं तो यही वज़ा है कि नसिर्फ विधायक बलकि उनके अपने मंत्री भी उनसे नाराज चल रहे हैं और फिर दोस्तों दो घटना करमाते हैं पहला किसान आंदोलन जी हाँ किसान आंदोलन जिसकी जमीन पश्चमी उत्तर प्रदेश थी लगातार राकेश टिकैट को निशाना बनाया जा रहा था किसानों को निशाना बनाया जा रहा था पीटा जा रहा था और फिर आपको वो तस्वीर याद होगी राकेश टिकैट रोने लगते हैं दोस्तों कि इस एक विडियो ने पूरी भाजपा सरकार की नीव हिला दी थी और ना सिर्व उत्तर पदेश में योगी सरकार की बलकि केंद्र में मोदी सरकार की भी नीव हिला दी थी बड़ी तादाद में किसान जो हैं फिर घाज़ेपूर बॉर्डर की तरफ बढ़ने लगे राकेश टिकैट की तरफ बढ़ने लगे किसानों में आकरोश बढ़ता गया क्योंकि किसानों को लगातार बदनाम किया जा रहा था उन्हें खालिस्तानी बताया जा रहा था उन्हें आतंकवादी बताया जा रहा था और इसका परिणाम हमें कहा दिखा पंचायत चुनावों में जी हाँ पैंडिमिक के बीचो बीच इन्होंने पंचायत चुनाव करा दिये और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो पंचायत चुनाव थे करीब 300 सीटों पर हुए थे और उन 300 सीटों में भारती जनता पार्टी को मान के चलिए सिर्व 60 सीटे मिली थे कलतना कीजिए किसी और राजिक में हुआ होता और किसी और पॉलिटिकल पार्टी के साथ हुआ था कॉंग्रेस के साथ हुआ होता तो मीडिया इसे कितने जोर शोर से दिखाता मगर पंचायत के चुनावों को इनने पूरी तरह से दबा दिया दोस्तों तो आप देख सकते हैं किसान आंदोलन और उसका असर दिखाई दिया हमें पंचायत चुनावों में भी मैंने आपको पूरे सलस्रिवार तरीके से बताया कि योगी आधितनात का पतन कैसे हो रहा है अगर इन मुद्दों पर भाजपा केंद्री भाजपा ने ध्यान नहीं दिया तो 2022 में दोस्तों उनका जीतना मुश्किल हो सकता है मगर क्या इसका मतलब यह हुआ कि भाजपा हार जाएगी? नहीं उसके लिए उनके हाथ में एक बहुत बड़ा तुरूप का पत्ता है वो हिंदू मुस्लिम सियासत जिसके अंतरगत मुसल्मानों को टार्गेट किया जाए और राम मंदर इसके लावा काशी को लेकर भी अब राम मंदर को लेकर भी मान के चलिए अगले साथ या आठ मैनों में तापमान को बढ़ाया जाएगा और हिंदू मुसलिम को लेकर सियासत अभी से शुरू हो गई है मैंने आपको कारकर्म की शुरुआत में बताया था समुदाय से जुड़े कुछ लोगों ने बारातियों के साथ मारपीट शुरू की बारातियों से कहा गया कि अगर बारात ले जाना है कि मस्जिद से पैदल ही जाना होगा इस पर बारात लोट गई अब इस घटना को लेकर क्या हुआ है दोस्तों तनाव हो गया है इस तरह की बाते भी की जा रहे हैं कि वहाँ पर दलित बड़े पैमाने पर पलायान कर रहे हैं मगर इसमें आपको इस चेहरे पर गौर करना पड़ेगा जो आपकी स्क्रीन्स पर है इसका नाम है दोस्तों सेद नाजम अली कौन है सेद नाजम अली सेद नाजिम अली असद दुदीन उवेस की पार्टी AIMIM का एक नेता है आप मुझे सवाल का जवाब दीजे दोस्तों क्या AIMIM की एक भी सीट है विधान सभा में उत्तर पदिश के अंदर एक भी सीट नहीं है उनका एक सांसर भी नहीं है मगर ये जो नाजिम अली है वो लगातार वहाँ पर उन दलितों को धंका रहा है इस खबर के मताबिक जो की दैनिक भासकर की खबर क्योंकि नाजिम अली ने कहा है कि हम यहाँ से बारात नहीं जाने देंगे हम यहाँ नमास तो पढ़ते रहेंगे मगर बारात नहीं जाने देंगे इसके चलते हो क्या रहा है दोस्तों कि अलिगड के अंदर हिंदूओं और मुस्लूमें में तनाव पैदा हो गया है आज मैं आप से सवाल पूछना चाहता हूं क्या ओवेसी अपने इस नेता के गएर जिम्मेदाराना बयान पर टिपणी करेंगे क्या इस पर कारवाई की जाएगी इसे आखिर किसने अधिकार दिया है ये कहने के लिए कि मस्जद के सामने से बारात नहीं जा सकती यानि कि उन दलितों पर ठाकूर भी अत्याचार करें और अब नाजम अली जैसे लोग भी अत्याचार करें वो भी मुसल्मानों के नाम पर आज मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ कि ये नाजम अली जो है किसके कहने पर काम कर रहा है क्या ये बात आपको रहस्में नहीं लगती कि आठ महिने बचे हुए है और जमीन तयार की जा रही है उत्तर पदेश के अंदर हिंदू-मुसलिम तनाव की और अगर हिंदू-मुसलिम तनाव बढ़ता है योगी आदितनाच चहरा बने रहते हैं तो दोस्तों यकीन मानिये भारती जनता पार्टी को जीतने से कोई नहीं रोक सकता और फिर योगी आदितनाच का वो कद बढ़ेगा कि उस पर मोदी जी को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाने वाला है मगर उत्तर पदेश एक बार फिर जो है वो दफन हो जाएगा उसी तरह की हिंदू-मस्लिम सियासत में क्योंकि दोस्तों कोरोना को लेकर और हाँ सबसे बड़ी घटना कोरोना को लेकर जिस तरह से प्रयाग राज के तट पर शब जल रहे हैं जिस तरह से लोगों को आकसिजिन नहीं मिली जिस तरह से आक्सिजिन मांगने पर लोगों के खिलाफ एफायार दर्ज हुई उसको लेकर राज का मध्यमवरगी राज का गरीब जो है वो बहुत नाराज है गाओं के अंदर गाओं के अंदर दोस्तों ये विडियो देखिए जो आपके स्क्रीन्स पर है कोरोना के किट्स को बर्बाद किया जा रहा है तोड़ा जा रहा है और फिर ये बताय जा रहा है कि देखो हमने गाओं के अंदर टेस्टिंग कर ली है ये है योगी आदितनात के रामराज की असल तस्वीर यही नहीं इस खबर के मुताबिक जो आपके स्क्रीन्स पर है कुछ स्कूल्स के लिए करीब नौ करोड निकाले गए भोजन के नाम पर और स्टेशनरी के नाम पर कि आप जानते हैं कि ये स्कूल्स बंद थे इस तरह से खुला खेल फरुका बादी चल रहा है उत्तर पदिश के अंदर तो ये तमाम मुद्दे हैं जो योगी आदितनात को बहुत जादा अलोग प्रिये बना रहे हैं मगर जैसे कि मैंने आपको बताया जब तक नाजम अली जैसे नेता हैं जब तक AIM जैसे पार्टियां हैं और जब तक असद दुद्दीन ओवैसी इन मुद्दों पर खामोश रहेंगे तब तक भारती जनता पार्टी जो है वो मजबूत होती रहेगी अब इसार शेर्मा को दीजे इजासत नमस्कार